हेलो दोस्तों, तो दोस्तों अगर आप भी एक data entry operator बनना चाहते हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि एक data entry operator क्या होते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि data entry operator क्या होते हैं, इनका काम क्या होता है। इसे अगर आप एक data entry operator बनना चाहते हैं तो आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन से आपके पास कोर्स को करना होता है, कौन सा ग्रेजुएशन करना होता है, इसमें आप एक data entry operator कैसे बनते हैं, इनका एग्ज़ाम और इनका इन्टर्व्यू कैसा होता है, और यदि आप एक data entry operator बन जाते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरी डिटेल्स में वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel career focus two point zero में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि data entry operator क्या होता है। दोस्तों कंप्यूटर में किसी भी डाटा यानी कि जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको लिखना डाटा एंट्री कहलाता है। दोस्तों वर्तमान समय में सरकारी या फिर प्राइवेट की सभी जो कार्यालय हो गए हैं यानी कि जो ऑफिस हो गए हैं उसमें अधिकांश जो कार्य होते हैं वो कंप्यूटर के माध्यम से होते हैं। दोस्तों सभी पेपर वर्क जो अब होते थे पहले वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में एंट्री करके डाटा के रूप में एकत्रित किया जाता है। जो व्यक्ति कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को किसी भी जानकारी को लिखने का कार्य करता है या फिर डाटा को एंट्री करता है उसे ही data entry operator कहा जाता है। दोस्तों वर्तमान समय में सभी क्षेत्रों में data entry operator की मांगें बढ़ रही हैं, दिन पर दिन इसमें जॉब की अपॉर्चुनिटी बढ़ रही हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक data entry operator बनना चाहते हैं तो आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक data entry operator बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपना टेंथ पास करना होता है, इसके बाद आपको ट्वेल्थ पास करना होता है। दोस्तों आपका ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, यानी कि आपका twelfth science, commerce, art किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है, इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन पूरा करना होता है। दोस्तों आप अपना ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से आप कर सकती हैं। दोस्तों जैसे ही आप अपना ग्रेजुएशन कर लेते हैं इसके बाद आपको data entry operator के कोर्स को करना होता है। दोस्तों भारत में काफ़ी सारे ऐसे कोर्स हैं जो data entry operator के कोर्स को करवाते हैं, तो वहाँ पे आप एडमिशन लेकर इस कोर्सों को कर सकती हैं। इसके बाद आपको हिंदी या फिर इंग्लिश दोनों लैंग्वेज का आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए यदि आप एक data entry operator बनना चाहते हैं, क्योंकि डाटा एंट्री दोनों लैंग्वेज में करनी पड़ सकती है आपको, तो आपको दोनों लैंग्वेज आपको आना चाहिए। इसके साथ साथ आपको कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल और इंटरनेट का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप आगे चल के आप एक data entry operator बन सकती हैं। इसके साथ साथ आपको ईमेल सेंडिंग करना यानी कि ईमेल को भेजना आना चाहिए और ईमेल को देखना भी आना चाहिए। इसके साथ साथ आपको स्कैनिंग, प्रिंटिंग का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ आपकी जो टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपकी अच्छी होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप किसी सरकारी विभाग में डाटा एंट्री की जॉब पाना चाहते हैं तो उसमें आपको स्टेनोग्राफी के कोर्स को कराया जाता है, जिसे करने के बाद ही आप एक data entry operator सरकारी विभाग में बन सकते हैं। अगर आप किसी प्राइवेट में बनना चाहते हैं तो वहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेज़ कराए जाते हैं एक data entry operator के, तो वहाँ पे आप जाके कोर्सों को कर सकते हैं। इसके बाद आप एक data entry operator बन जाते हैं। दोस्तों ये पूरी डिटेल्स में बात कर लेते हैं कि ट्वेल्थ से लेके आपको data entry operator बनने तक क्या क्या करना होता है।
दोस्तों अगर आप भी एक data entry operator बनना चाहते हैं, सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास करना होता है। दोस्तों आपका ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, यानी कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है। इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन पूरा करना होता है। ग्रेजुएशन भी आप किसी सब्जेक्ट से कर सकते हैं। जैसे आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद आपको data entry operator के कोर्स को एडमिशन लेना होता है। इसके बाद आपको वहाँ पे अच्छे से नॉलेज लेना होता है, कंप्यूटर का नॉलेज लेना होता है, M S Word, M S Excel, internet का नॉलेज लेना होता है, ईमेल कैसे सेंड किया जाता है, कैसे देखा जाता है ईमेल को, स्कैनिंग कैसे की जाती है, प्रिंटिंग कैसे किया जाता है, टाइपिंग स्पीड को कैसे अच्छा किया जाता है, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर data entry operator बनने के कोर्स में आपको सिखाया जाता है। दोस्तों जैसे आप इन कोर्सों को कर लेते हैं, इसके बाद समय समय पर सरकारी विभागों में स्टेनोग्राफर कोर्स की आपको वहाँ पे स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पे आपकी वैकेंसी निकाली जाती है। दोस्तों आप उसमें आवेदन कर सकते हैं। यदि आप प्राइवेट कॉलेज में यदि आप प्राइवेट जॉब चाहते हैं तो वहाँ पे आप की अपने कोर्स को करने के बाद अब वैकेंसीज निकाली जाती हैं। वैकेंसीज में आपको अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद वहाँ पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज में यदि आप गवर्नमेंट से आप अगर आप स्टेनोग्राफर बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एग्ज़ाम्स को देना होता है। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि स्टेनोग्राफर क्या होता है तो हमने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना दिया है कि कैसे एक स्टेनोग्राफर सरकारी स्टेनोग्राफर बनते हैं। दोस्तों अगर आप प्राइवेट में अगर आप data entry operator बनना चाहते हैं तो उसके लिए वैकेंसीज निकाली जाती है जिसमें आपको आवेदन करना होता है। दोस्तों आपको डायरेक्ट वहाँ पे इन्टर्व्यू लिया जाता है। इन्टर्व्यू को क्लियर करने के बाद वहाँ पे आपको जॉब दे दिया जाता है। दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि एक data entry operator की सैलरी कितनी होती है। तो दोस्तों अगर हम बात करें एक data entry operator की सैलरी की, तो यदि आप एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं तो वहाँ पर आपको लगभग स्टार्टिंग सैलरी आपको लगभग बीस से पच्चीस हज़ार रुपये तक होती है। वहीं अगर आप एक स्टेनोग्राफर बनते हैं सरकारी विभाग में तो वहाँ पे आपको लगभग तीस हज़ार रुपये तक आपको स्टार्टिंग सैलरी होती है। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है आपकी सैलरी भी बढ़ती रहती है। तो दोस्तों ये थी जानकारी data entry operator के बारे में। I hope आप समझ गए होंगे कि data entry operator कैसे बनते हैं, इनका काम क्या होता है, योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन सा कोर्स करना होता है, कौन सी स्किल्स आपके पास होनी चाहिए और एक data entry operator बनने के बाद सैलरी कितनी मिलती है, इन सब के बारे में हमने डिटेल्स में जान लिया है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।